हेलो एवरीवन सो आज हम इस ड्रामा का पार्ट थर्ड एक्सप्लेन करने वाले हैं। यहाँ पर हानुल के पास येजिन आती है। इसके बाद वो उसे बुली करने लगती है और कहती है, तुम्हें पता है कि तुम्हारी मॉम कितनी ज़्यादा पुअर है, फिर भी तुम यहाँ पर अमीर लोगों के बीच में आराम से बैठी रहती हो। इसके बाद हानुल एजन का मुंह बंद करने लगती है, तभी उसकी नींद खुल जाती है। तभी वो सोचती है, ओ माय गॉड, अच्छा हुआ ये सपना ही था, मुझे लगा अगर ये हकीकत होती तो पता नहीं क्या होने वाला था। तभी हम यहाँ पर येजिन को देखते हैं जो कि रूफटॉप पर अकेली बैठी होकर अपना लंच कर रही होती है। साथ में वो जिनको काफ़ी ज़्यादा याद कर रही थी। तभी यहाँ पर होयन उसके पास आता है और कहता है, तुम अकेली क्यों रो रही हो? तभी यहाँ पर ये जिन कहती है, तुम्हें यहाँ पर आने की ज़रूरत नहीं है, अगर किसी ने देख लिया ना तो तुम्हारी ऐसी तैसी हुई और मेरी भी। इसके बाद यहाँ पर होयन कहता है, तो तुम्हें रोना तो नहीं चाहिए ना। इसके बाद उसके गले में कुछ अटक जाता है तो होयन उसे ड्रिंक पीने के लिए देता है। इसके बाद जिनी उसे वहाँ से जाने के लिए बोलती है और साथ साथ में ये दोनों वहीं पर खेलना स्टार्ट करते हैं। यहीं पर इन दोनों को साथ में अनिल देख लेती है। दरअसल उसे पता था कि कहीं ना कहीं होयन तो जा ही रहा था, उसने उसका पीछा किया एंड दोनों यहाँ पर एंड अप हुए। इसके बाद उसे लगता है कहीं दोनों का कुछ चक्कर तो नहीं चल रहा। इसके बाद वो क्लास में आती है। जिनी जब जा रही होती है तो उससे गलती से उसका का सामान गिर जाता है। उसके बाद वो उसे उठाकर देती है और उसे काफ़ी ज़्यादा सॉरी बोलती है। वो काफ़ी ज़्यादा डरी हुई थी क्योंकि उसे पता था हाँ वो उससे बुली ज़रूर करेगी। ये जिन उससे डर कर उसे अपना न्यू कॉस्मेटिक का सामान दे देती है और कहती है, तुम इसे यूज़ कर लो बट प्लीज़ मुझे कुछ भी मत करो। इसके बाद हाँ नेवल उसे नीचे गिरा कर उस पर पैर रखने लगती है और सभी लोग उसे रोकने की कोशिश भी नहीं करते। यहीं पर हो इन्हें सब देखता है तो यहाँ पर उस पर चिल्ला पड़ता है अचानक से। उसके बाद उसे लगता है शायद वो वियर्ड हो रहा है। उसके बाद वो सभी से कहता है कि यहाँ पर टीचर आने वाले हैं, अगर कुछ हुआ ना तो तुम लोगों के साथ अच्छा नहीं होगा। इसके बाद वो यहाँ पर हानिल से पर्सनली कहता है कि टीचर आ रहे हैं और अगर उन्होंने तुम्हें ऐसे देख लिया तो तुम्हारा क्या हाल होगा, आई डोंट केयर. हानिल उसे छोड़कर चली जाती है। उसके बाद ये जिन जाकर वॉशरूम में बहुत तेज तेज से अपना मुंह बंद करके रोने लगती है। अगर वो सामने रोएगी तो सब उसका फिर से मजाक उड़ाएंगे। यहीं पर हानियोल जिनी को मैसेज करती है कि उसने अपने बैंग्स एंड अपनी हेयर स्टाइल चेंज करी तो वो कैसी लग रही है। तभी ये जिन को उस पर इतना ज़्यादा गुस्सा आता है कि ये टू फेस लड़की कैसे जल्दी अपना चेहरा बदल लेती है। यहाँ पर देखो तो पता नहीं बहुत ही ज़्यादा शरीफ बनती है। बाद जिनी याद करती है कि ये स्टार्ट कैसे हुआ था। जब ये जिन पहली बार अपने स्कूल में ट्रांसफ़र होकर आई थी तब हानि उसके लिए काफ़ी ज़्यादा काइंड एंड अच्छी थी। उसके बाद जेनी उसे अपनी न्यू वॉच ऑफर करती है कि तुम इसे ट्राई कर सकती हो, काफ़ी ज़्यादा एक्सपेंसिव है, तुम्हारे ऊपर ज़्यादा सुंदर लगेगी। इसके बाद हानि और उसकी फ्रेंड बन जाती है। इन दोनों की फ्रेंडशिप काफ़ी अच्छी हो ही रही थी, लेकिन हानि की दूसरी फ्रेंड को ये बिल्कुल ही पसंद नहीं था। इसके बाद जब जेनी अपने पेरेंट के साथ एक रेस्टोरेंट में खाना खाने के लिए जाती है, रेस्टोरेंट में हानुल की मॉम काम करती हैं। यहाँ पर जिनी हानुल को देख लेती है। इसके बाद हानुल येजिन से इस बारे में बात करती है, क्या वो किसी को बताएगी? तभी येजिन कहती है कि नहीं, दरअसल ये उसके रियल डैड नहीं है, ये उसके स्टेप डैड है एंड वो इन्हें पसंद नहीं करती, तो चिंता मत करो, किसी को भी नहीं बताएगी। इसके बाद वो सच में किसी को भी नहीं बताती, पर जो उसकी दूसरी फ्रेंड थी उसे ये सब पता था। इसके बाद वो हानुल से कहती है तुम काफ़ी अमीर फैमिली से बिलोंग नहीं करती ना, और तुम्हारी मम्मी रेस्टोरेंट में काम करती है, तो कहती है तुम्हें कैसे पता चला? तो ये बता देती है कि उससे दरअसल येजिन ने बताया है, वो तो कह रही थी तुम काफ़ी ज़्यादा पुअर हो। इसके बाद उसे काफ़ी ज़्यादा गुस्सा आता है, यहीं से उन दोनों की दुश्मनी स्टार्ट होती है। इसके बाद हान्योल होएन के साथ डिनर पर जाती है, तो ये कहती है कि तुम्हें यहाँ पर आना था ना, तभी होएन कहता है कि तुमने कब से यहाँ पर आने की ज़िद मचाई हुई थी, इसलिए मैं यहाँ पर आया। इसके बाद तो कहती है क्या हम साथ में फ़ोटो खींचें, तभी होएन इससे मना कर देता है और कहता है कि इसकी कोई भी ज़रूरत नहीं है, मैं नहीं चाहता कि स्कूल में गॉसिप्स हों हमारे बारे में, मैं क्लास प्रेसिडेंट हूँ तो तुम समझ सकती हो। इसके बाद यहाँ पर हानुल को इसके बारे में बुरा लगता है। जिनी अपना अकाउंट डीएक्टिवेट कर देती है। यहाँ पर जब हानुल उसे मैसेज करने के लिए होती है तो मैसेज नहीं हो पाते। इसके बाद हानुल सोचती है पता नहीं जिनी को क्या हुआ। आफ्टर that class में नए ट्रांसफ़र स्टूडेंट की एंट्री होती है और ये कोई और नहीं दरअसल रियल वाली जिनी है और ये से सब लोग जिनी जिनी कहकर बुला रहे होते हैं because ये जिस लड़की में एडिट कर कर जिन्हें अपनी पोस्ट अपलोड करती है और सभी लोग इसे जिनी समझ बैठे हैं क्योंकि सभी लोगों को लगता है कि यही जिनी है। दरअसल लड़की किसी को मना भी नहीं करती कि ये जिनी है और ये इसके लिए हाँ भी नहीं करती कि ये जिनी है, मतलब दोनों चीज़ें वो एक साथ कर रही है। सारी लड़की तो छोड़ो, सारी लड़कियां भी उसे फॉलो करना स्टार्ट करती हैं। यहाँ पर हो इन उसे देखकर मुस्कुराता है और कहता है कि इसके क्यूट से फेस पे स्माइल कितनी अच्छी दे रही है, बट ये असली जिनी नहीं है, ये तो बस हम ही कुछ लोग जानते हैं। यहीं पर ये जिनका उसे देख देख कर दिमाग ख़राब हो रहा होता है और वो कहती है कि ये फेक जिनी यहाँ पर कैसे आ गई। यहाँ पर हानिल को भी पता होता है कि अगर ये जिनी होती तो ये मुझे पहचानती, लेकिन ये जिनी नहीं है और इसने मुझसे कभी बात भी नहीं की। तभी वो जिनी को इस बात के लिए कन्फर्म करती है और कहती है कि सुन मी, तुम रियल जिनी हो ही नहीं, ये बात मैं साबित कर कर रहूँगी और तुम एकदम फेक हो। इसके बाद उसका मुंह बंद हो जाता है। यहीं पे लड़की आकर एजेंट से खुद बात करती है और कहती है कि तुम काफ़ी ज़्यादा प्रिटी हो, तुम्हारी आंखें काफ़ी बड़ी बड़ी हैं, तुम सच में बहुत ज़्यादा गॉर्जियस हो। यहाँ पर सभी लोग ये सब सुन रहे होते हैं और कहते हैं कि ये क्या बात हुई। इसके बाद वो अपने घर पर उसे डिनर के लिए इनवाइट करती है। तभी एजेंट को लगता है सच में ये क्या पागल हो गई है। इसके बाद जिनी और होएन साथ बैठकर बातें करते हैं। यहाँ पर वो कहती है कि अगर सबको पता चल गया ये फेक जिनी पता नहीं कहाँ से आ गई। तभी होएन कहता है तुम्हें शायद सबको सच्चाई बता देनी चाहिए। तो वो कहती है कि नहीं, वो ऐसा नहीं कर सकती। तभी यहाँ पर होएन को हानिल कॉल करती है कि क्या तुम फ्री हो, तो वो कहता है कि नहीं, उसके घर पर गेस्ट आए हुए हैं तो वो फ्री कैसे हो सकता है, इसलिए तुम मुझसे बाद में बात करना। यहाँ पर होएन एजेंट से कहता है ज़रा अपना दिमाग लगाओ, जब जिनी ने अपना अकाउंट डीएक्टिवेट कर दिया तो न्यू वाली जिनी अपीयर हो गई, मतलब और उसे पता भी नहीं है दरअसल ये अकाउंट वाली जिनी कौन है और वो सभी को ऐसा प्रिटेंड कर रही है कि वही जिनी है ताकि लोग उसे पसंद करें एंड वो पॉपुलर हो जाए।
वो भी यही चाहती है कि वो असली वाली जिनी को ढूंढ सके, तभी वो इसी स्कूल में आई है, उससे ज़रा बचकर रहना। हानुल हो इनके घर पर आ जाती है क्योंकि उसे इस बात का डर था कहीं हो इन के साथ कौन है। इसके बाद वो कहती है कि क्या गेस्ट चले गए, तभी वो कहता है कि हाँ चले गए। तभी वो कहती है कि क्या वो एक लड़की थी, तभी हो इन कहता है कि हाँ वो लड़की थी और तुम उसे जानती भी नहीं हो। तो सुमिन के घर पर जाती है तो यहाँ पर उसने बाकी सारी लड़कियों को अपनी गैंग बनाकर रखा हुआ था। दरअसल वो सारी लड़कियाँ थी जो कि कभी बुली हुआ करती थी और यहाँ पर हानुल की बेस्ट फ्रेंड भी होती है। यहाँ पर हानुल की बुराई करना स्टार्ट करती है कि हानुल तो उसे भी परेशान करती है, वो उसे भी बुली करती है। दरअसल वो किसी को भी नहीं छोड़ने वाली, मैं भी उससे काफ़ी ज़्यादा परेशान हूँ, इनफैक्ट मैं तो उससे बहुत ज़्यादा डरती हूँ, मैं चाहती हूँ कि उससे मेरा पीछा छूटे। तभी यहाँ पर येजिन ये सब सुन सुनकर हंस रही होती है। तभी सुमिन उससे बात करने की कोशिश करती है पर जिनी यहाँ से चली जाती है और कहती है तुम सब यहाँ से करना क्या चाहती हो, और सुमी तुम तो हम सबसे अलग हो, तुम्हें तो कोई बुली भी नहीं करेगा, तुम तो एकदम फेमस वाली जिनी हो ना, तुम्हें हमसे बात करने की क्या ज़रूरत। इसके बाद वो यहाँ से जा रही होती है तो अभी सुमी उसे रोकती है और कहती है क्योंकि वो भी पहले अपने स्कूल में बुली हो चुकी है इसलिए वो तुम्हारी हेल्प करना चाहती थी। एंड जिनी बन बनकर मैं थक चुकी हूँ, दरअसल मैं एक नॉर्मल लाइफ जीना चाहती हूँ, इसलिए मैंने ये सब किया। इसके बाद पर हम एजेंट को देखें तो उसे सुमी की झूठ पर तालियां बजाने का मन हो रहा होता है। इसके बाद वो वहाँ से चली जाती है। हानियोल जिनी से बात कर रही होती है तभी वो उसे फ़ोटो भेजने के लिए कहती है कि आखिर वो अभी क्या खा रही है। इसके बाद हे जिन उसे अपनी ब्रेड की फ़ोटो भेज देती है और इसके बाद जब वो रूफटॉप से नीचे उतरती है तो यहाँ पर हानियोल पहले से प्रेजेंट रहती है। उसके बाद वो उसका ब्रेड का पैकेट ले लेती है और कहती है कि ये तो सेम फ़ोटो उसे अभी जिनी ने भेजी थी। मतलब उसे थोड़ा थोड़ा शक हो जाता है कि वो जिनी हो ना हो, दरअसल ये जिनी है, बट ये कैसे हो सकती है। यहीं पर सुमी हानुल की बेस्ट फ्रेंड का अच्छे से क्रियाक्रम कर देती है। इसके बाद जब हानुल की बेस्ट फ्रेंड अपने हेयर कट करवाने के लिए होती है, उसे बस अपने बैंक को सेट करवाना था, पर यहाँ पर वो उससे कहती है कि अगर तुमने बाल शॉर्ट करवा लोगी तो तुम बिल्कुल एमा वाटसन लगोगी। इसके बाद उसे इस बात का जुनून चढ़ जाता है कि वो एकदम हीरोइन जैसी लगेगी। इसके बाद वो यहाँ से कहती है कि उसकी कटिंग बिल्कुल एमा वाटसन जैसी कर दो। इसके बाद वो बंदा उसके सारे बाल उड़ा देता है, अब उसके सर पर गिने चुने बाल ही बचे हुए थे। इसके बाद सुमी उसे देखकर हंसने लगती है, बट उसे कॉन्फिडेंस दिलाती है कि तुम काफ़ी सुंदर लग रही हो, मैंने बोला ना तुम बहुत सुंदर लग रही हो। और वो पागल भी कह देती है कि ठीक है अगर वो सुंदर लग रही है तो बस वो लगी रही है। पूरी क्लास हानिल की बेस्ट फ्रेंड का मजाक उड़ाती है और कहती है कि तुमने अपनी शक्ल देखी है, बिल्कुल बंदर की तरह लग रही हो। तभी सुमी उसे कन्फ्रंट करती है और कहती है कि नहीं गाइस तुम लोग ये कैसे कह सकते हो, ये मेरी फ्रेंड है वो काफ़ी ज़्यादा प्रीटी लग रही है, उसका मजाक मत उड़ाओ, वो एकदम एम्मा वाटसन लग रही है। इसके बाद येजिन छत पे जाती है तभी हो एन उसका पीछा करते हुए फिर से उसके पास आ जाता है। तभी जिनी कहती है कि उसने मना किया था ना यहाँ पर मत आना। इसके बाद ये दोनों फिर से वहाँ पर टाइम स्पेंड करते हैं, काफ़ी हंसी मजे करते हैं और इन्हें फिर से साथ में हानिल देख लेती है। इसके बाद उसे इस, इस बात पर काफ़ी ज़्यादा गुस्सा आता है। वो होएन से कहती है कि आखिर वो येजिन से मिलने क्यों गया था। तभी उसे टीचर ने कहा था कि जो कोई बच्चे बुली होते हैं उन्हें ज़रा कन्फर्म करने की कोशिश करो एंड मैं क्लास प्रेसिडेंट हूँ तो मुझे करना ही पड़ेगा, अगर ऐसा नहीं हुआ और अगर येजिन ने तुम्हारे खिलाफ केस फाइल कर दी तो तुम दरअसल अभी से जेल में चली जाओगी, इससे अच्छा यही है मैं जो कर रहा हूँ वो मुझे करने दो, ये सब तुम्हारे भले के लिए है।
तभी यहाँ पर हानुल रुकने वाली नहीं थी। दरअसल वो सर्च करती है कि आखिर आखिर चेहरे की ट्रांसफॉर्मेशन हो कैसे सकती है। तो वो देखती है एडिटिंग से आजकल सब कुछ हो सकता है। इसके बाद उसे लगता है कि कहीं ये जिनी तो नहीं। आफ्टर that वो उस कैफ़े पर भी जाती है जहाँ कई दिन पहले जिनी और होएन की फ़ोटो पाई गई थी। इसके बाद यहाँ पर कैफ़े के ओनर बताते हैं कि ये सुंदर सी लड़की तो यहाँ पर कभी नहीं आई, बट हाँ होएन होएन मेरा दोस्त है। इसके बाद उस कैफ़े का ओनर होएन को बता देता है कि एक लड़की तुम्हारे बारे में पूछती हुई आई थी। इसके बाद होएन को पता चल जाता है कि हानुल यहाँ पर नहीं रुकने वाली। हानुल की बेस्ट फ्रेंड भी उसके खिलाफ हो गई थी। इसके बाद उसे काफ़ी भला बुरा सुनाती है। इसके बाद हानुल पहुंच जाती है जिनी को ढूंढने के लिए उसके पुराने वाले फॉर्मर स्कूल में। यहाँ पर वो वहाँ की लड़कियों से बात करने लगती है कि यहाँ पर कोई जिनी तुम्हारी स्कूल में पढ़ती थी पहले। तो ये लड़कियाँ कहती है कि जिनी वो इन्फ्लुएंसर मतलब इंस्टा स्टार वो यहाँ पर कैसे आएगी, तुम्हें तुम्हारा दिमाग विमाग ख़राब है क्या? बाद जिनी और होएन को कुछ भी पता नहीं चलता। इसके बाद जिनी फाइनली वीडियो कॉल करती है। दरअसल काफ़ी लंबी चौड़ी एडिटिंग के बाद, मतलब एडिटिंग से कुछ भी हो सकता है, वीडियो कॉल पर भी उसकी शक्ल बिल्कुल जिनी जैसी ही लग रही थी। इसके बाद वो उससे बात करती रहती है, लेकिन आफ्टर that जब सर्वर डाउन हो जाते हैं तो जिनी की शक्ल दरअसल बिल्कुल एजेंट में चेंज होने लगती है। इसके बाद वो जल्दी से कॉल कट कर देता है। हानुल उसे कॉल करने की कोशिश करती है बट कॉल लगता नहीं है। पर हानुल को इस बात पर यकीन हो गया था कि कुछ ना कुछ तो गड़बड़ है। इसी के साथ हमारा ये पार्ट यहीं पर ख़त्म होता है। तो देखते हैं आखिर हानुल पता कब लगा पाती है। सो तब तक के लिए bye bye, take care guys.